वणिक साब, सत्य ग्रह कार रहे हों की लगदा केंदर सरकारते असर पाएगा क्योंके छोटे लीडर दी जिसरे किनाले मेंबर्शिप कैंसल कर देती जान दी लोग सो बातों की किस तरी किन देखते हों जिको जी किसे ते असर इसकाल दा पहनदा है जा नहीं पहनदा असीं लोग तंतर बच्चाउन दे लई और आम लोगां तक ये आवाज बच्चाउन लई किस तरह सरकार ताना शाई रवाई एदेनाल एस तरह चुने होए लोगां दी सदस्ता रद कर देगी ता लोग तंतर कितना बचेगा राहुल गांदी देश दे उना लोगां दी आवाज बोलानद कर रहे जनरी आवाज सुन वाला कोई डिब आ न गरीबादी मजदूर हान दी दब्यां दी मिद्यां दी कुछलें दी बेरोजगारी दे खलाफ महंगाई दे खलाफ और जिस परकार कोई तक्याश ही हो रहा है उनना सारियां चीज़ा दे खलाफ और राहुल गांदी ने किसे परकार दी कोई ऐसी चीज़ नी किती जिरे ते दो साल दी सजा उननों मिले और उनना दी सदस्ता रद किती जावी हर व्यक्ती नों अधिकार है आप दी गल रखनदा मैं समझेंदा है कि ये फ्रीडम आफ स्पीच ते एक हमला है तो उसी देख्या होना अगर कोई पतरकार साथी कुझ लिखदा है ता उरा ट्वीटर अकाउंट है कर देता है जानदा है बंद कर देता है है सौरी बंद कर देता जानदा है तो लोगानों जेलाच एडी और सीब्याइदे राही सुठ देता जानदा है तो ए सरां ऑपोजीशन दे उत्ते नरंतर जड़ा वार हैगा वो लोक तंतर दे लई इस देश दे लई बहुत वड़ा खत्र है असी सत्रे ग्रह कर रहे है यह राहूल गांदी चीदे बिलकुल होना दिस सदस्ता रद किती है औरी लड़ाई था है लेकिन देश ते तमाम होना दी लड़ा लोगां दी लड़ाई है जिनना दी आवाज कोई नी सुन रहा और जिनना दी आवाज नो दबाया जा कारण ओनोनों ही टार्गेट कीता गया क्योंकि चौवे कंटेंदर मेंबर्शिप वी राध कर देना के एननी जल्दबाजी सी की कारण की लगता है तुसी दिखो की किस तरह बंद पईयां पर सीडिंग्स जिना लोगा ने खुद स्टे लिया सीगा जिना लोगा ने केस कीता फिर ओना ने गुजरादी हाई कोट्च जाके स्टे लिया और जिस दिन अडानी दा मुद्दा राहुल जी ने पहली वार संसद विच चक्या उस त बाद जजज साब दी एक दी ट्रांसफर हो जान दी है компलेड फिर कोट्च जान देने हाई कोट गुजरादा कर देने ते अपना स्टेट स्टेए जड़ानूं वकेट कराके प्रसीडिंग शुरू करो देने एक मीना फरब्रीच दुबारा प्रसीडिंग शुरू होई है ते एक मीने दे बीने अंदर-अंदर फैसला सना देता गया और तुसी यह देखो मदपागी कटना ही हुई कि मैक 307 वर्म कर्दमियाच 4 fine voice getting up कड्दमियाच। और नल दिनल एक दिनल चाउनना दिस सबस्ता राद कर देती गी जैत उसी पजाब दी होदा अरण लैलो डॉकτοर बलबीर सिंग जडे हल्थ मोनिस्टर सान पट्याला दे 3 साल दिन्हुनानों सजा होई MLA Sun उना दी सजा 5-7-10 जिना बाद स्टे होई उस तो बाद आज जो मिनिस्टर दे तो ओरते अब यहां सेवावाने बार रहे ने और राहुल गांदी ना इस तरह तक्का करना देश दी सब तो वड़ी राजने तेक पार्टी सब तो वड़ा राजने तेक कराना मैं समयना है कि एहे राहुल गांदी जी दे डर तो और राहुल गांदी जी लोग सब आच तमाम उना मुद्या ते आवाज बोलानना कर सकन अडानी दे प्रतियों सवाल ना परदान मंतरी नों पोच सकन एस करके 49 दस्ता राद कर देती जानी मुद्या तो पठक जान अपने कमाच एस आरियांच पाए जान इस करके कोशिच किती जारी के एक डिस्ट्रेक्ट कर देता जाए बिल्कुल 100 परसेंट वो हमेशा ही एस सरादा इरादा रहा है बीजेपी सरकार दा जान बुच के पहला राहु जी दी शवी नू जैसरा टालाओनी वार वार मीडिया ते उनने बारे कई गला करनी आ जाकमाणी आ और इस बार यातरा नू रोकन दी कोशिच करनी चाहे कोरोना दा बहाना से चाहे कोई होर बहाने दे रही और यातरा तो बादा हाजरो अडानी दा मसला आया तो जदो राहुल गांदी जी ने अपनी आवाज बुलंद करके उनने खलाफ लड़ाई लड़न दा एक होंसला किता तो उनने यह सारा कुछ किता देखो लड़ाई जदो जदो लोग तंतर नू टा लगेगी जदो जदो फ्रीडम आफ स्पीच किससे दी आवाज नू रोकन दी कोशिश किती जाएगी चाहे ओ राहुल जी दी काला है चाहे ओ पंजब दे किसे विक्ती दी काला है ओदों ओदों कॉंग्रेस पार्टी दा यत्यास रहा है कि ओंशन लड़ दी रही है चाहे उंग्रेजान दे खलाफ लड़ाई लड़ी चाहे किते भी कोई अत्वाद दे खलाफ लड़ाई जित्थे जित्थे इस सरांदी लोग तंतरनू टालाओं दी कोशिश होएगी उत्थे उत्थे कॉंग्रेस पार्टी मोरी होके लड़ाई लड़ी तो वी मीटिंग होई सोनिया गांदी जी मजूद सी कहेंदे के सडका थे उत्तरेगी हुन कॉंग्रेस पूरे टाइम अगेदी की त्यारी रहे हैं सारा कटना कर्म रच्या गया है और एक सनेहा देने चौन दे है कि असी राहूल गांदी नूँ सजा भी हो सकती है और उनना दी सदस्ता भी रद हो सकती है अगर तुसी भी किस पर कार्दी कोई आवाज साड़े खलाफ उठाऊंगे अगर तो अडेनाल भी यह हुजा रवया हो सकता है यह तमाम कटना कर्म एक सनेहा देना से किता गया है पाजपावलनों के इंदर सरकारवलनों के जे तुसी सरकारदे खलाफ कोई भी सवाल चकोंगे गाल रखोंगे तथोनु जड़ा है और गतना पैस सकता है अब रिदर सिंग राजावलें के लांदे नजर आई ने